बच्चों, फाइनेंशियल डिसीजन हमने स्टार्ट किया था, उसमें हमने पहला जो टॉपिक था या उसका पहला एलिमेंट था जो कि इन्वेस्टमेंट डिसीजन था, उसको हमने कंप्लीट किया। आइए इसके दूसरे एलिमेंट की तरफ चलते हैं, या दू-, जो दूसरा डिसीजन लिया जाता है या निर्णय लिया जाता है उसकी ओर आगे बढ़ते हैं, और वह है वित्तीय व्यवस्था निर्णय यानी फाइनेंसिंग डिसीजन इसको कहते हैं। अब इस डिसीजन के अंतर्गत या इस निर्णय के अंतर्गत क्या निर्णय लिए जा सकते हैं, क्या आप इसके बारे में अंदाज़ा लगा सकते हैं? जी बिल्कुल, आप सही सोच रहे हैं कि जो रकम या पैसे हैं उनको कहाँ से अरेंज किया जाए। अब अरेंज कहाँ से किया जाए, कोई भी फर्म दो तरीके से या कोई भी कंपनी जो होती है दो तरीके से फंड्स को अरेंज करती है। एक तो पहला होता है ओनर्स फंड और दूसरा जो होता है बोरोड फंड्स। ओनर फंड जो मैं इंग्लिश में कह रही हूँ उसे इंग्लिश में कहते हैं स्वामित्व कोष, और बोरोड फंड जो मैं कह रही हूँ उसे हिंदी में कहते हैं ऋण कोष। मैंने आपको इन दोनों की हिंदी और इंग्लिश टर्मिनोलॉजीज़ के बारे में बताया। अब ओनर्स फंड में मैंने आपको जैसे बताया है इक्विटी शेयर्स वगैरह आते हैं, और बोरोड फंड्स में क्या आते हैं, डिबेंचर्स आते हैं और लोन आते हैं। अब बात ये होती है कि जब हम इनमें क्या डिसीज़न लिया जाता है, जितने भी दीर्घकालीन स्रोत हैं उनसे क्या किया जाए, फंड लिया जाए। अब सवाल ये उठता है कि दीर्घकालीन स्रोत कौन-कौन से हैं, तो कुछ दीर्घकालीन स्रोत इस प्रकार हैं, जो कि है समता अंश पूंजी, जिसे इंग्लिश में हम कहते हैं इक्विटी शेयर कैपिटल। उसके बाद है पूर्वाधिकार अंश पूंजी, जिसे इंग्लिश में कहते हैं प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। फिर आता है संचित लाभ, इसे इंग्लिश में कहते हैं रिटेन अर्निंग। और फिर बात आती है ऋण पत्र की, जिसे इंग्लिश में कहते हैं डिबेंचर। और अंतिम बात आती है दीर्घकालीन ऋण की, यानी लॉन्ग टर्म लोन। ये जो सारे स्रोत हैं ये एक दीर्घकालीन स्रोत हैं और इन्हीं से क्या किया जाता है, एक जो वित्तीय प्रबंधक होता है वो वित्त को अरेंज करने की या प्राप्त करने की कोशिश करता है। जब, अ, इसमें सबसे बड़ी बात ये होती है कि फंड लिए कहाँ से जाए या अरेंज कहाँ से किया जाए। अब बच्चों अगर आप बोरोड फंड की बात करें या ऋण की बात करें तो ये जो, अ, फंड होता है ये सस्ता फंड होता है। इसमें क्या होता है, लेकिन ब्याज देना पड़ता है, इस वजह से ये क्या हो जाता है, रिस्की हो जाता है। लेकिन हम ओनर्स फंड यानी स्वामित्व जो कोष है उसकी बात करें तो ये हालांकि महंगा फंड होता है, क्योंकि इसमें इक्विटी शेयर से क्या किया जाता है, फंड प्राप्त किया जाता है समता पूंजी से, ठीक है। तो जब, अ, ओनर्स फंड जो होता है, मैंने बताया जैसे कि ये एक महँगा फंड होता है और इसमें जो रिस्क होता है वो थोड़ा कम होता है। लेकिन क्या होता है, जब ओनर फंड से लिया जाता है तो इसमें शेयर होल्डर्स की संख्या बढ़ गई यदि, तो इससे कंपनी को लॉस हो सकता है, क्योंकि उसने जितने भी लाभ अगर अर्जित करेंगे तो उसे लाभ को उनको देना भी पड़ेगा। तो इसलिए कहीं से भी हम फंड लेते हैं या कंपनी फंड अरेंज करती है तो उसे दो चीज़ों के बारे में पहले क्या करना चाहिए, कंपैरिजन करना चाहिए या दो चीज़ों का विश्लेषण करना चाहिए। पहली चीज़ होती है उसमें लगने वाली लागत, यानी उसको किस तरीके से प्राप्त किया जा सकेगा और कितना देय राशि दे के प्राप्त किया जा सकेगा और प्राप्त करने के बाद कितना लाभ प्राप्त होगा। उन दोनों को विश्लेषण करने के बाद ही कोई भी वित्तीय प्रबंधक या फाइनेंशियल मैनेजर डिसाइड करेगा कि उसको फंड कहाँ से अरेंज करने हैं, ओनर फंड से कर, करने हैं या बोरोड फंड से करने हैं। ओनर फंड मतलब मैंने क्या बताया आपको, स्वामित्व कोष, और बोरोड फंड मतलब मैंने क्या बताया आपको, ऋण कोष। ठीक है, अब हम बात करेंगे उन फैक्टर्स की जो कि इन फाइनेंसिंग डिसीजन को अफेक्ट करते हैं। इसे हम कह सकते हैं वो घटक जो कि उन वित्तीय व्यवस्था निर्णय को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं। आइए उन निर्णयों को देखते हैं और उन घटकों को देखते हैं, ऐसे कौन से घटक हैं जो कि इन निर्णयों को प्रभावित करते हैं। तो पहला घटक होता है जोखिम यानी रिस्क। जैसे मैंने आपको बताया कि जो बोरोड फंड होता है, मतलब जो ऋण कोष होता है, वो क्या होता है, उसमें जो लगने वाली लागत होती है कम होती है, लेकिन वो क्या होता है, रिस्की होता है। तो कभी भी जब भी कोई भी कंपनी अपने लिए फंड अरेंज करती है तो उसमें लगने वाले रिस्क को हमेशा याद रखना चाहिए। लागत और लाभ का विश्लेषण करते हुए भी जो भी फंड जहाँ से भी अरेंज करना है, कौन से लॉन्ग टर्म सोर्स से लेना है, उसके बारे में उसको डिसीजन करना चाहिए, डिसीजन सोच समझ कर लेना चाहिए। फिर बात आती है कि निर्गम लागतें यानी फ्लोटिंग कॉस्ट। अब आ, किसी भी फाइनेंशियल मैनेजर को ये देखना चाहिए कि जो आ, आय आ रहा है या जो लागत लग रही है उसमें फ्लोटिंग कॉस्ट कितना है। इस स्थिति में देखें तो जो रिटेन प्रॉफिट होता है वो बेस्ट पोर्शन होता है या बेस्ट पार्ट होता है, वहाँ से प्राप्त करने के पैसे को किस तरीके से कहाँ उसी जगह से अर्जित किया जाए या उन पैसों को इस्तेमाल किया जाए। फिर बात आती है लागत की यानी कॉस्ट। अब ऋण पर क्या चीज़ का कॉस्ट लगता है, ब्याज लगता है, ठीक है। पूर्वाधिकार अंश पूंजी पर क्या लगता है, जो लाभांश यानी डिविडेंड्स रहते हैं वो लगते हैं। और इसी तरह अगर हम समता अंश पूंजी को देखें तो वहाँ पे क्या होते हैं, शेयर होल्डर्स के एक्सपेक्टेशंस होते हैं जो कि कॉस्ट के रूप में हम क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं।
उसके बाद बात आती है जो चौथा पॉइंट है, जो चौथा फैक्टर है जो अफेक्ट करता है, वो है रोकड़ प्रवाह स्थिति यानी कैश फ्लो पोजीशन। अगर कैश फ्लो सही है, मतलब अगर रोकड़ का प्रवाह सही है तो उस समय क्या कर सकते हैं, आप ऋण पर ब्याज दे सकते हैं, तो वहाँ पे आपके लिए बोरोड फंड सही रहेगा, यानी आप लोन ले सकते हैं, ऋण कोष आपके लिए उचित है। लेकिन इन केस अगर आपका कैश फ्लो का पोजीशन जो है यानी रोकड़ प्रवाह की जो स्थिति अगर धीमी है तो उस स्थिति में क्या करना है, ओनर फंड्स को यूज़ करना, यानी स्वामित्व कोष को या इक्विटी शेयर्स को यूज़ करना, यानी समता अंश को यूज़ करना ज़्यादा बेहतर होगा। फिर उसके बाद बात आती है स्थायी प्रचालन लागतों का स्तर यानी levels of fixed operating cost. देखिए बच्चों, इसमें जो होती हैं, जो ऑपरेटिंग कॉस्ट होती हैं या जो ऑपरेटिंग कॉस्ट होती हैं, सॉरी फिक्स्ड ऑपरेटिंग कॉस्ट होती हैं, वो दो प्रकार की होती हैं। पहली होती है स्थायी प्रचालन लागतें और दूसरी होती हैं स्थायी वित्तीय लागतें। अब स्थायी प्रचालन लागतें क्या हो सकती हैं? स्थायी प्रचालन लागत में आप इंक्लूड कर सकते हैं, मान लीजिए आपको बीमा दे, बीमा करना है या अपने एम्प्लॉयज़ को वेतन देना है या भवन का रेंट पे करना है, ये सब किस में आएंगी? स्थायी प्रचालन लागत में आएंगी। और अगर स्थायी वित्तीय लागत की बात करें तो इसमें ऋण पर जो ब्याज देते हैं वो सब चीज़ें इंक्लूड होंगी। तो अगर मैं बताती हूँ इसमें जो ऊपर वाला पोर्शन है यानी स्थायी प्रचालन लागतें, ठीक है, अगर ये ज़्यादा है तो क्या है, स्थायी वित्तीय लागतों को कम कर देना चाहिए, यानी ऋण पूंजी का उपयोग नहीं होना चाहिए। और यदि स्थायी प्रचालन लागतें कम है तो वहाँ पे क्या कर देना चाहिए, स्थायी वित्तीय लागतों का उपयोग करना चाहिए। इसी तरह हम छठवें फैक्टर या छठवें घटक की ओर बढ़ें तो छठवां घटक कहता है कि पूंजी बाजार की स्थिति यानी स्टेटस ऑफ कैपिटल मार्केट। जैसे कि बच्चों आप जानते हैं कि जब मार्केट बूम पे रहता है, मतलब जब मार्केट ऊपर चढ़ा रहता है तो वहाँ पे लाभ ज़्यादा प्राप्त होते हैं। उस स्थिति में क्या होता है, जो इक्विटी शेयर्स में लोग, जो शेयर होल्डर्स हैं वो विनियोग करना चाहते हैं या समता अंश में विनियोग करना चाहते हैं। लेकिन जैसे ही मंदी की स्थिति आती है तो वहाँ पे क्या हो जाता है, लाभ कम हो जाता है। तो उस स्थिति में क्या होती है, जो शेयर होल्डर्स होते हैं वो थोड़ा ना थोड़ा किसी न किसी प्रकार है वो लाभांश प्राप्त करना चाहते हैं। इसके लिए वो क्या करते हैं, ऋण पूंजी को प्राथमिकता देते हैं। ठीक, आशा है आपको मेरी बातें समझ में आ रही होंगी। आगे बढ़ते हुए हम समझते हैं सातवें घटक की ओर। सातवां बिंदु है नियंत्रण को मानना यानी कंट्रोल कंसिडरेशन। देखिए बच्चों, अब अगर समता अगर शेयर होल्डर्स का जो कंट्रोल है या शेयर होल्डर्स की संख्या अगर ज़्यादा है तो क्या होगा, उनका कंट्रोल कंपनी पर ज़्यादा हो जाएगा, जो कि स्थिति सही नहीं है। तो इस स्थिति में क्या करना है, समता अंश पूंजी से बचना चाहिए। तो बच्चों ये जो हमने घटक पढ़े, जो हमने सात घटक पढ़े हैं, ये वो फैक्टर्स हैं जो कि वित्तीय व्यवस्था निर्णय यानी फाइनेंसिंग डिसीजंस को क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं या वित्तीय व्यवस्था निर्णय को प्रभावित करते हैं। आइए हम इसके बाद अगले निर्णय की ओर चलते हैं, जिसे कहते हैं लाभांश निर्णय या डिविडेंड डिसीजन। अब सवाल उठता है कि डिविडेंड डिसीजन होता क्या है। अब कंपनी ने लाभ कमाया, ठीक है, तो वो क्या करेगा, अब इसमें अपने लाभों को शेयर करेगा, लेकिन अब वो स, क्या सब पूरे के पूरे लाभ को अपने शेयर होल्डर्स में बांट देगा? नहीं, उसे भविष्य में अगर ज़रूरत पड़ती है तो उसे लिए क्या करना पड़ेगा, लाभ को संचित करके रखना पड़ेगा, ठीक है। कुछ शेयर्स उसमें से अपने कंपनी के लिए रखना पड़ेगा कि इन फ्यूचर अगर उसको ज़रूरत पड़ती है किसी कारणवश, मान लीजिए कोई मशीन खरीदना है, कोई लैंड परचेज करना है, या फिर कोई प्लांट आगे बनाना है, या कोई नया बिजनेस शुरू करना है, या कहीं भी मार्केट में पैसा लगाना है, तो उसके लिए उसके पास पर्याप्त रिटेन प्रॉफिट वो सिक्योर करके रखता है, यानी जो लाभ है उसको संचित करके रखता है। अब अगर हम इसमें जो फैक्टर्स है या जो घटक है उसको जाने जो इसको प्रभावित करते हैं, तो वो इस प्रकार है। पहला है आय यानी अर्निंग। अगर अर्निंग अच्छी है, आय अच्छी है, तो शेयर होल्डर्स को क्या कर सकते हैं, डिविडेंड्स अच्छा दे सकते हैं। लेकिन अगर आय कम है तो स्थिति में आप शेयर होल्डर्स को क्या नहीं कर सकते, जो लाभांश है वो नहीं, उतना अच्छा नहीं दे सकते। सिंपल सी बात है। फिर बात आती है आय की स्थिति यानी स्टेबिलिटी ऑफ अर्निंग। अब क्या बात कर रहे हैं, आय की स्थिति की बात कर रहे हैं यानी स्टेबिलिटी ऑफ अर्निंग की बात कर रहे हैं। जिस कंपनी की अर्निंग स्टेबल है यानी आय स्थिर है, वो अपने लाभांश को क्या कर सकता है, बढ़ा सकता है। लेकिन जिस कंपनी की जो लाभांश है वो अस्थिर है, उसे सोचना पड़ेगा कि वो जो प्रॉफिट शेयरिंग, जो डिविडेंड्स दे रहा है, जो अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड दे रहा है, क्या वो उसको बढ़ाए। तो यहाँ पे बात आती है आय की स्थिरता की। ये जो दूसरा फैक्टर है, ये दूसरा घटक है जो अफेक्ट करता है, जो प्रभावित करता है लाभांश निर्णय को। इसके बाद बात आती है जो तीसरा घटक है वो है वृद्धि की संभावनाएं, ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़। अब अगर किसी कंपनी को ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ है, उसके लिए भविष्य में ऐसा सिनेरियो बन रहा है कि वो और अपने आप को एक्सपैंड कर सकता है, बढ़ा सकता है, अपनी वृद्धि कर सकता है, अपना कुछ मॉडर्नाइजेशन कर सकता है, आधुनिकीकरण कर सकता है, तो इस स्थिति में वह क्या करेगा, वो जो लाभांश है उसको उसमें लाभांश में वृद्धि नहीं करेगा ऐसी स्थिति में, क्योंकि उसको ग्रोथ करना है तो उसे खुद के लिए जो कॉस्ट है या जो प्रॉफिट है उसको रिटेन करके रखना बहुत ज़रूरी है। जैसे मैंने संचित लाभ की बात की थी, उसे उस लाभ को संचित करके रखना बहुत ज़रूरी है। फिर बात हम करते हैं चौथे घटक की, वो है रोकड़ प्रवाह की स्थिति, कैश फ्लो पोजीशन। अगर रोकड़ प्रवाह की स्थिति रेगुलर है या हमेशा चल रही है तो उसमें क्या कर सकते हैं, प्रॉपर डिविडेंड हम दे सकते हैं, यानी जो लाभांश है वो दे सकते हैं अपने शेयर होल्डर्स को, अधिक बढ़ा सकते हैं। लेकिन अगर लाभ, जो अपना कैश फ्लो है, अगर उसका स्थिति पोजीशन जो है प्रॉपर नहीं है, वो रुक रही है, तो स्थिति में क्या होगा, जो लाभांश हम देते हैं उसको कम किया जा सकता है या समय अनुसार उसको कंपनी मैनेज करेगी, ये उसका खुद का डिसीजन होता है। फिर बात आती है अंशधारी प्राथमिकता, शेयर होल्डर्स प्रेफरेंस। देखिए बच्चों, यहाँ पे दो तरह के अंशधारी होते हैं। एक होते हैं रेगुलर इनकम, यानी जो नियमित आय के लिए, ये वे, वे शेयर होल्डर्स होते हैं जो कि नियमित रूप से अपना अंश का विनियोग करते हैं कंपनी में। और दूसरे होते हैं जो पूंजी लाभ, कैपिटल गेन, जो कि इनकम के लिए, एक्स्ट्रा इनकम के लिए या प्रॉफिट अर्न करने के लिए अपने क्या अंश का विनियोग करते हैं। तो अगर ऐसी स्थिति है, पहली स्थिति मतलब जो विनियोग आय वाले लोग हैं, यानी जो रेगुलर इनकम शेयर होल्डर्स हैं, कंपनी को उनके जो लाभांश है उनमें वृद्धि करना चाहिए समय अनुसार जिस तरह की परिस्थिति है। और जो सेकंड वाला पोर्शन है, यानी जो पूंजी लाभ कैपिटल गेन वाले शेयर होल्डर्स हैं, उनके लिए कंपनी खुद डिसाइड कर सकती है कि उनको कितना डिविडेंड देना है, कितना लाभांश उनको देना है। आइए हम छठवें घटक को देखते हैं जो कि है लाभांश की स्थिरता यानी स्टेबिलिटी ऑफ डिविडेंड्स। क्या है बच्चों, डिविडेंड्स जो है अगर स्टेबल होगा तो वहाँ पे क्या होगा, एक फर्म का जो अपना ब्रांड बनता है, मतलब फर्म की जो अपना स्थिरता बनती है, फर्म की जो प्रतिबिंब उभर के आता है कि नहीं ये फर्म बहुत अच्छी है, हर छोटे बात पे शेयर होल्डर्स के क्या है डिविडेंड्स को कम नहीं करती, वो उभर के आती है, ये उनकी जो क्वालिटी है। और हर व्यवसायी यह चाहता है कि मार्केट में उसकी मार्केट वैल्यू जो है या जो ब्रांड इमेज है वो अच्छी तरीके से बने रहे। तो इस स्थिति के लिए वो क्या करता है कि मार्केट अगर थोड़ा ऊपर नीचे होता है तो वो शेयर होल्डर्स की जो डिविडेंड्स है या जो लाभांश है उसमें कमी नहीं करता, वो उनके लाभांश को क्या करता है, स्थिर करके रखता है या स्टेबल करके रखता है। तो बच्चों इस तरीके से हमने इसके छठवें जो है घटक को समझा है जो कि है लाभांश की स्थिरता। उसके बाद जो सातवां घटक आता है वो है अंश बाजार प्रतिक्रिया यानी स्टॉक मार्केट रिएक्शन। अब इसमें क्या आता है कि जो लाभांश है वो और अंश दोनों का जो बाजार मूल्य है वो ए, क्या है, प्रत्यक्ष संबंध होता है, एक दूसरे से संबंधित होता है। इस स्थिति में लाभांश अधिक दर का अंशों के बाजार मूल्यों पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है।
यदि क्या होगा, लाभांश की दर कम हो जाएगी तो अंशों का बाजार मूल्य भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और आठवां घटक हम देखें तो पूंजी बाजार तक पहुंचना, एक्सेस टू कैपिटल मार्केट। यदि कंपनी कैपिटल मार्केट से या मार्केट से, पूंजी बाजार से किसी तरह क्या कर सकती है, फंड को एकत्रित कर सकती है या आय को इकट्ठा कर सकती है, पैसों का अरेंज कर सकती है, तो उस स्थिति में क्या करना चाहिए, जो शेयर होल्डर्स है उनके लाभांश को बढ़ा देना चाहिए। और फिर बात आती है वैधानिक बंधन यानी लीगल कंस्ट्रेंट्स। क्या करना चाहिए इस डिसीजन के अंतर्गत, जितने भी गवर्नमेंट के द्वारा लीगल कंस्ट्रेंट्स बनाए गए हैं यानी वैधानिक बंधक लगाए गए हैं, जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए गए हैं, उसको फॉलो करते हुए क्या करना चाहिए, शेयर, जो शेयर होल्डर्स हैं यानी अंशधारी हैं उनके लाभांश को बढ़ाना चाहिए। अगर हम देखें तो कंपनीज एक्ट के, के अधिनियम के अनुसार क्या है, दो सेक्शन 205 इसके अनुसार क्या है, जो लाभांश है किस बेसिस पे दिया जाएगा, जो लाभांश है वो इस वर्ष जो लाभ प्राप्त हुए हैं या उसके पूर्व जो लाभ प्राप्त हुए हैं उसमें से क्या किया जाएगा, कुछ अमाउंट डिडक्ट करके उन बचे हुए अमाउंट को लाभांश के रूप में शेयर होल्डर्स को दिया जाएगा। इस तरह से उसका कैलकुलेशन किया जाता है। इसके बाद बात आती है दसवें पॉइंट यानी कर नीति, टैक्सेशन पॉलिसी की। क्या है, अगर ज़्यादा लाभांश देने पर ज़्यादा कर लगता है तो इस स्थिति में क्या करना है कि लाभ जो है लाभांश को कम कर देना ही ठीक होगा। वैसे अब स्थिति ये हो गई है कि लाभ पर कर नहीं लग रहा, तो इस स्थिति में शेयर होल्डर्स क्या चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लाभांश वो अर्जित कर सकें। ग्यारहवा और अंतिम घटक इस बिंदु का ये है कि अनुबंधिक बंधन यानी कॉन्ट्रैक्चुअल कंस्ट्रेंट्स। इसके अनुसार जब कंपनी ऋण के रूप में वित्त प्राप्त करती है तो ऋणदाता कंपनी द्वारा लाभांश के भुगतान से संबंधित कुछ प्रतिबंध लगा सकता है। तो बच्चों ये कुछ फैक्टर्स थे जो कि अफेक्ट करते हैं किसको, डिविडेंड एंड डिसीजंस को, डिविडेंड डिसीजंस को। मतलब ये कुछ ऐसे घटक हैं जो कि प्रभावित करते हैं लाभांश निर्णय को। तो इस तरीके से बच्चों हमने क्या किया, हमने जो तीन डिसीजंस लिए जाते हैं उसको समझा, उनको कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करते हैं वो भी समझा। बच्चों फाइनेंशियल डिसीजन में इंक्लूड होने वाले तीनों डिसीजन को हमने जाना, कौन-कौन से थे, इन्वेस्टमेंट डिसीजन, फाइनेंसिंग डिसीजन और डिविडेंड डिसीजन। इन तीनों डिसीजन को अच्छे तरीके से जानने के बाद आइए अब हम चलते हैं फाइनेंशियल प्लानिंग की ओर। क्या आप बता सकते हैं फाइनेंशियल प्लानिंग क्या होती है, या जिसे हम हिंदी में कहते हैं वित्तीय नियोजन। बच्चों इसमें क्या होता है, वित्त की जो क्रियाएं होती हैं उसको योजना के रूप में क्या किया जाता है, उसकी एक रूपरेखा तैयार की जाती है।
अब बेसिकली इसमें क्या होगा, जो प्रबंधक होगा या वित्तीय प्रबंधक या कह सकते हैं फाइनेंशियल मैनेजर होगा, उसको यह देखना होगा कि भविष्य में उसे कितनी वित्त की आवश्यकता हो सकती है, वह यह वित्त जो है कहाँ से अरेंज करेगा या मतलब इन वित्त को कहाँ से प्राप्त करेगा, और इसके बाद इनके अरेंजमेंट के बाद जो वित्त प्राप्त होगा उसका अच्छी तरीके से कैसे इस्तेमाल करेगा जिससे कि जो ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी का जो उद्देश्य है वो पूरा हो सके। इसलिए फाइनेंशियल प्लानिंग यहाँ पे इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अब फाइनेंशियल प्लानिंग को हम कुछ डेफिनेशंस के माध्यम से यानी कुछ परिभाषाओं के माध्यम से अच्छी तरीके से जानते हैं। आइए पहली डेफिनेशन देखते हैं जो कि है वेकर एंड बैगन की। उनके अनुसार वित्तीय नियोजन वित्तीय प्रक्रिया से संबंधित है और इसके अंतर्गत फर्म के वित्तीय उद्देश्यों, वित्तीय नीतियों एवं वित्तीय कार्यविधियों का निर्धारण करना सम्मिलित है। एक और डेफिनेशन यानी परिभाषा देखते हैं सर आर एम श्रीवास्तव के अनुसार वित्तीय नियोजन पूंजीगत आवश्यकताओं एवं उसके स्वरूप को अग्रिम में निश्चित करने की क्रिया है। तो अब फाइनेंशियल प्लानिंग हमको समझ में आ गई। आइए अब हम इसके प्रोसेस यानी फाइनेंशियल प्लानिंग की प्रक्रिया क्या है उसको जानते हैं। फाइनेंशियल प्लानिंग की प्रक्रिया को तीन चरणों में बांटा गया है, यानी थ्री स्टेप्स। पहला चरण कहता है कि वित्तीय उद्देश्यों का निर्धारण करना, यानी डिटर्मिनेशन ऑफ फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव्स। अब ये कैसे होगा? जब वित्तीय उद्देश्य है उनका जो निर्धारण होता है बच्चों, वो दो उसमें किया जाता है, दो प्रकार से किया जाता है। एक अल्पकालीन बेसिस पे किया जाता है, एक दीर्घकालीन इसमें किया जाता है। अब अल्पकालीन में क्या चीज़ें आती हैं? अल्पकालीन जब करते हैं तब कार्यशील पूंजी को इसमें शामिल किया जाता है ताकि जो है जो पर्याप्त तरलता है वो बनी रहे। अब जब दीर्घकालीन हम वित्तीय देखेंगे तो उसमें देखते हैं कि उद्देश्यों के अंतर्गत जो प्राय संस्था की कार्यकुशलता को बढ़ाने के उद्देश्य से क्या कहते हैं विभिन्न स्रोत होते हैं, उनसे पर्याप्त मात्रा में क्या किया वित्त को एकत्रित करना शामिल होता है। अब हमने क्या किया, पहले चरण को समझा है इसके। इसका जो दूसरा चरण है वो है वित्त नीतियों का निर्धारण, यानी डिटर्मिनेशन ऑफ फाइनेंशियल पॉलिसीज। जब फाइनेंशियल पॉलिसीज फाइनेंशियल पॉलिसीज को डिटरमाइन किया जाता है या उनका निर्धारण किया जाता है तो उनके अंतर्गत निम्नलिखित पॉलिसीज आती हैं। कौन-कौन सी पॉलिसीज? पूंजीकरण नीति, पूंजी ढांचा नीति, लाभांश वितरण नीति, कार्यशील पूंजी प्रबंध नीति और उधार नीति। इन नीतियों को ध्यान में रखते हुए वित्त के लिए प्रबंध करना है और इन नीतियों के अंतर्गत ही उस वित्त का प्रबंध करना है।
आगे हम तीसरे चरण की ओर चलते हैं। दूसरे चरण के समापन के बाद तीसरा चरण कहता है वित्तीय कार्यविधियों का निर्धारण, यानी डिटर्मिनेशन ऑफ फाइनेंशियल प्रोसीजर्स। इसमें क्या किया जाता है कि जो हम उसको एक उदाहरण से समझें कि यदि प्रारंभिक वर्षों में समता अंश पूंजी पर निर्भर रहने का निर्णय एक नीति है, ठीक है, लेकिन समता अंश जो पूंजी है प्राप्त करने के लिए उठाए जाने वाले जो कदम है वित्तीय कार्यविधि के अंतर्गत आते हैं। तो बच्चों ये जो वित्तीय कार्यविधि है इसका निर्धारण इसमें किया जाता है। इसमें क्या है कि क्या एक्टिविटीज़ या क्या क्रियाएं होंगी उनको क्रमबद्ध तरीके से रखा जाता है और उसी क्रम में उसको क्या किया जाता है, फॉलो किया जाता है, जो कि मैंने आपको एक उदाहरण के माध्यम से समझाया। अब बात करते हैं वित्तीय नियोजन के उद्देश्यों की कि what are the objectives of financial planning. इसके दो उद्देश्य हैं बेसिकली। पहला उद्देश्य कहता है कि पर वित्त उपलब्ध की को सुनिश्चित करना, to ensure timely availability of finance.
समय।
मतलब जब समय पर, जिस समय पर फाइनेंस की या वित्त की आवश्यकता है उस समय क्या हो, हमको फाइनेंस अवेलेबल हो, जिससे कि जो कंपनी का ऑब्जेक्टिव है या गोल है उसको प्राप्त करने में आसानी हो। और दूसरा चीज़ क्या है, दूसरी चीज़ कहती है कि वित्त का उपयुक्त शेष सुनिश्चित करना, यानी to ensure proper balance of finance. इसमें क्या होता है, अगर रोकड़ शेष है, रो-, रोकड़ शेष की जो है वो आवश्यकता से अधिक है तो भी समस्या आएगी और आवश्यकता से कम है तो भी श-, समस्या आएगी। अगर मान लीजिए हमारे पास किसी कंपनी को, अ, 10 लाख की आवश्यकता है, उस समय उसके पास 15 लाख रुपए हैं, ठीक है, उस समय क्या हो जाएगी, तरलता बढ़ जाएगी, ठीक है। और यदि 10 लाख की आवश्यकता है और मान लीजिए उसके पास 7 या 8 लु-, लाख रुपए है, उस समय क्या होगा, कंपनी को क्या समस्या आएगी, उसको भुगतान करने में, किसको अपने विभिन्न बिल है, बीमा है, वेतन, ये सब चीज़ों के भुगतान करने में उसको समस्या आएगी। तो इस स्थिति में क्या होता है कि वित्त का उपयुक्त शेष सुनिश्चित करना बहुत ज़रूरी है। तो बच्चों इस तरीके से हमने वित्त नियोजन के जो उद्देश्य हैं उनको जाना है।